स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam ki बात पर। आज है 2 फरवरी 2021 और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 2 फरवरी 2021 से जुड़े Current affair के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, साथ ही इन क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट। साथ ही आज की वीडियो के अंत में आप सभी के लिए एक छोटा सा टेस्ट होगा जिसमें कुल दो प्रश्न होंगे। आप सभी को इन दोनों क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में देने हैं। दोनों क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप सभी इन दोनों क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। साथ ही आज के वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उनको आपको याद भी करना है और नोट भी करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, 1 फरवरी 2021 को यानी कि कल के दिन भारतीय तटरक्षक बल ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है कि हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल के द्वारा अपना 45वां स्थापना दिवस मनाया गया है। अब यहाँ पर बात है भारतीय तटरक्षक बल की, तो इससे जुड़े दो इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखने हैं। पहला तो ये कि 1 फरवरी 1977 को स्थापना हुई थी। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है कि भारतीय तटरक्षक बल की स्थापना किस वर्ष हुई थी, 1977 में 1 फरवरी के दिन हुई थी। इस कारण से 2021 में 1 फरवरी को इसने अपना 45वां स्थापना दिवस मनाया है, ये आपको याद रखना है। साथ ही आप याद रखिएगा कि जिस प्रकार एक फरवरी को 1 फरवरी को भारतीय तटरक्षक बल ने अपना 45वां स्थापना दिवस मनाया है, उसी प्रकार 1 जनवरी को डीआरडीओ ने अपना 63वां स्थापना दिवस मनाया था। ये दोनों आपको याद रखने हैं। डीआरडीओ के द्वारा हाल ही में अपना 63वां स्थापना दिवस मनाया गया है और भारतीय तटरक्षक बल ने अपना 45वां स्थापना दिवस मनाया है, जिसकी स्थापना 1 फरवरी 1977 को हुई थी और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। साथ ही अगर मैं बताऊं तो डीआरडीओ की स्थापना कब हुई, तो 1958 में हुई थी, ये भी आपको याद रखना है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर 2 और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस राज्य की टीम ने Syed Mushtaq Ali T twenty trophy को जीता है? तो हाल ही में Syed Mushtaq Ali T twenty trophy को जीता है तमिलनाडु राज्य की क्रिकेट टीम ने। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। साथ ही यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जो है ये किस खेल से संबंधित है, तो ये क्रिकेट से संबंधित है और हाल ही में इसी को जीता है तमिलनाडु राज्य की टीम ने। अब यहाँ पर बात आई है तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु राज्य से जुड़े कुछ Current affair के फैक्ट है जो आपको याद रखने हैं। सबसे पहला तो ये कि तमिलनाडु राज्य सरकार द्वारा छात्रों को मुफ्त टू जी बी डेटा उपलब्ध करवाया गया है। छात्रों को मुफ्त टू जी बी डेटा देने का ऐलान हाल ही में तमिलनाडु राज्य सरकार द्वारा किया गया था। साथ ही आपको याद रखना है कि तमिलनाडु का जो हाईकोर्ट है, जिसे कि मद्रास हाईकोर्ट के नाम से जाना जाता है, तो इस हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं J S Banerjee. Question exam में पूछा जा सकता है कि जे एस बनर्जी किस राज्य के हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं, तो तमिलनाडु राज्य के बने हैं। साथ ही आपको याद रखना है कि थीपुसुम त्यौहार, हाल ही में थीपुसुम त्यौहार जो है तमिलनाडु राज्य में मनाया गया है। तो आपको ये तीन Current affair से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं तमिलनाडु राज्य से जुड़े हुए। साथ ही अगर बात करें तो तमिलनाडु राज्य की राजधानी है चेन्नई। वर्तमान में इसके मुख्यमंत्री हैं के पलानीस्वामी और इसके राज्यपाल हैं बनवारी लाल पुरोहित। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है तमिलनाडु राज्य से जुड़े हुए जो आपको हमेशा याद होने चाहिए।
आज का हमारा क्वेश्चन नंबर तीन है वर्ल्ड टूर फाइनल्स यानी कि W T F W T F 2021 में पुरुष वर्ग में कौन विजेता रहे हैं? आपको याद रखना है कि हाल ही में वर्ल्ड टूर फाइनल्स 2021 में पुरुष और महिला वर्ग में विजेताएं घोषित हुई हैं। सबसे पहले आपको याद रखना है पुरुष वर्ग में, पुरुष वर्ग में डेनमार्क के, किस देश के? तो डेनमार्क के हैं एंडर्स एंटोनसेन। इनका नाम आपको याद रखना है, डेनमार्क के खिलाड़ी हैं एंडर्स एंटोनसेन। ठीक है दोस्तों, बैडमिंटन का एक खेल होता है वर्ल्ड टूर फाइनल्स 2021। ठीक है दोस्तों, तो डेनमार्क के जो एंडर्स एंटोनसेन है वो पुरुष वर्ग में विजेता रहे हैं। अगर बात करें महिला वर्ग की तो महिला वर्ग में विजेता रही हैं ताई जू यिंग। इनका नाम भी आपको याद रखना है, ताई जू यिंग जो है ये महिला वर्ग में विजेता रही हैं जो कि ताइवान से हैं। ताई जू यिंग ताइवान से हैं, वर्ल्ड टूर फाइनल्स 2021 में महिला वर्ग में विजेता रही हैं। और एंडर्स एंटोनसेन डेनमार्क से हैं जो कि वर्ल्ड टूर फाइनल्स 2021 में पुरुष वर्ग में विजेता रहे हैं। आपको इन दोनों के नाम याद रखने हैं। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर चार है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने जेल पर्यटन पहल की शुरुआत की है? इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने, महाराष्ट्र सरकार के द्वारा जेल पर्यटन पहल की शुरुआत की गई है। जैसा कि आप जानते हैं कि महाराष्ट्र में एक सबसे प्राचीन जेल है जिसका नाम है यरावदा जेल। ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि यरावदा जेल किस राज्य में है, तो यरावदा जेल महाराष्ट्र राज्य में है। ठीक है दोस्तों, महाराष्ट्र के पुणे में है। महाराष्ट्र के पुणे में यरावदा जेल है जहां पर एक समझौता हुआ था। ठीक है दोस्तों, जिसके बारे में आपको कहते हैं पूना समझौता। पूना समझौता किनके मध्य हुआ था? पूना समझौता हुआ था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी जी के मध्य, जिसे पूना समझौता के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर है यरावदा जेल और इसी जेल में यह समझौता हुआ था। ठीक है दोस्तों, तो हाल ही में महाराष्ट्र राज्य सरकार द्वारा जेल पर्यटन पहल की शुरुआत की गई है, क्योंकि ये यरावदा जेल जो है ये 150 वर्ष पुरानी है, तो इसे पर्यटन के तर्ज पर एक पहल की शुरुआत की गई है महाराष्ट्र राज्य सरकार द्वारा। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और आने वाले एग्जाम में पूछा जा सकता है और आपको याद रखना है। वही अगर बात करें कुछ और Important फैक्ट की तो वो इस प्रकार है कि हाल ही में पुर्तगाल, पुर्तगाल देश ने इच्छा मृत्यु को कानूनी मान्यता देने वाला सातवां देश बन गया है। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि हाल ही में कौन सा देश इच्छा मृत्यु को कानूनी मान्यता देने वाला सातवां देश बना है, तो पुर्तगाल बना है। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। साथ ही पुर्तगाल से जुड़ा एक और Important फैक्ट आप याद रखिएगा कि भारत के, भारत के नए राजदूत यहाँ पर नियुक्त हुए हैं जिनका नाम है मनीष सिंह चौहान। मनीष सिंह चौहान जो है ये पुर्तगाल देश में भारत के नए राजदूत नियुक्त हुए हैं और हाल ही में पुर्तगाल में इच्छा मृत्यु को कानूनी मान्यता देने वाला सातवां देश बन गया है। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। साथ ही पुर्तगाल राज्य के हाल ही में नए राष्ट्रपति बने हैं जिनका नाम है मार्केल रेबेलो। इनका नाम भी आपको याद रखना है, मार्केल रेबेलो पुर्तगाल के नए राष्ट्रपति बने हैं।
आज का हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच है, अजीत विनायक गुप्ते किस देश में भारत के राजदूत नियुक्त हुए हैं? तो हाल ही में अजीत विनायक गुप्ते को मिस्र में, मिस्र देश है अफ्रीका महाद्वीप में, यहीं पर अजीत विनायक गुप्ते को भारत की ओर से नया राजदूत नियुक्त किया गया है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है। साथ ही आपको हाल ही में कुछ नए राजदूत नियुक्त हुए हैं जिनके नाम भी याद रखने हैं। सबसे पहले बात करें तो मिस्र की, और मिस्र में नियुक्त हुए हैं अजीत विनायक गुप्ते। कजाकिस्तान, हाल ही में शुभ दर्शनी त्रिपाठी, ये क्वेश्चन हमने कल के वीडियो में ही पढ़ा था। शुभ दर्शनी त्रिपाठी हाल ही में किस देश में भारत की राजदूत नियुक्त हुई है? तो कजाकिस्तान में। और पुर्तगाल में मैंने आपको हाल ही में बताया मनीष सिंह चौहान पुर्तगाल में भारत के नए राजदूत नियुक्त हुए हैं। साथ ही हमने कुछ दिनों पहले पढ़ा था वीरेंद्र कुमार पोल, इनका नाम भी आपको याद रखना है, वीरेंद्र कुमार पोल। ये कहाँ पर नियुक्त हुए हैं? तो ये सोमालिया में, अफ्रीका महाद्वीप में एक देश है सोमालिया, जहां पर वीरेंद्र कुमार पोल भारत के राजदूत नियुक्त हुए हैं। कजाकिस्तान में शुभ दर्शनी त्रिपाठी, पुर्तगाल में मनीष सिंह चौहान और मिस्र में अजीत विनायक गुप्ते, इन चारों के नाम आपको याद रखने हैं। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर छः है, कुंवर मानवेंद्र सिंह किस राज्य की विधानसभा के अस्थायी प्रोटेम स्पीकर नियुक्त हुए हैं? एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है कि कुंवर मानवेंद्र सिंह हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य की विधानसभा में, ठीक है दोस्तों, किसकी? तो उत्तर प्रदेश राज्य की विधानसभा में अस्थायी प्रोटेम स्पीकर नियुक्त हुए हैं। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपको याद रखना है। अब अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश राज्य की, तो उत्तर प्रदेश राज्य से जुड़े कुछ Important फैक्ट है जो आपको याद रखने। उत्तर प्रदेश राज्य की राजधानी है लखनऊ, गोमती नदी के किनारे पर है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री है योगी आदित्यनाथ और यहाँ की राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल। ये तो हुए कुछ Important फैक्ट जो आपको हमेशा याद होने चाहिए। अब हम जान लेते हैं Current affair से जुड़े, उत्तर प्रदेश राज्य से जुड़े Current affair के कुछ Important फैक्ट, जैसे कि हाल ही में स्ट्रॉबेरी महोत्सव मनाया गया है। उत्तर प्रदेश के झांसी में स्ट्रॉबेरी महोत्सव मनाया गया है। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है और आपको याद रखना है। इसके अलावा सबसे Important क्वेश्चन, गणतंत्र दिवस पर जो परेड हुई थी इसमें उत्तर प्रदेश की झांकी को पहला पुरस्कार प्राप्त हुआ है। ये क्वेश्चन 100% एग्जाम में पूछा जाएगा। जिनका भी एनटीपीसी और एसएससी का एग्जाम अभी होना बाकी है उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि गणतंत्र दिवस पर उत्तर प्रदेश की झांकी को पहला पुरस्कार प्राप्त हुआ है। साथ ही अगला Important फैक्ट है देश का पहला चमड़ा पार्क। ये भी इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है कि देश का पहला चमड़ा पार्क उत्तर प्रदेश राज्य में शुरू हुआ है। इसके अलावा आरोग्य मेले का उद्घाटन उत्तर प्रदेश राज्य में हुआ है और उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में थैला बैंक की शुरुआत की गई है। प्रदूषण को रोकने के लिए, प्रदूषण को रोकने के लिए थैला बैंक की शुरुआत कहाँ पर हुई है? तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में हुई है। आपको ये सभी Important फैक्ट याद रखने हैं। आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, किस देश की सेना ने तख्ता पलटकर एक साल के लिए देश में इमरजेंसी घोषित कर दिया है? जैसा कि आप जानते हैं आंग सान सू की, आंग सान सू की, ठीक है दोस्तों, ये जो थी ये म्यांमार की थी, म्यांमार की एक नेता थी और ये वहाँ की प्रधानमंत्री भी थी। तो आपको याद रखना है कि आंग सान सू ची के जो है फौज के द्वारा, वहाँ की फौज के द्वारा म्यांमार, आपको देश का नाम याद रखना है म्यांमार, म्यांमार में हाल ही में तख्ता पलट किया गया है और एक साल के लिए यहाँ पर इमरजेंसी घोषित कर दी गई है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपको याद रखना है कि म्यांमार की सेना ने वहाँ पर तख्ता पलट करके एक साल के लिए देश में इमरजेंसी घोषित किया है। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। तो इसका सही आंसर हुआ म्यांमार। ठीक है दोस्तों, तो ये थे आज के हमारे Current affair के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, साथ ही उनसे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपको हमेशा याद रखने हैं। अब हम चलते हैं हमारे लास्ट वीडियो के टेस्ट पर। हमारे लास्ट वीडियो का टेस्ट था जिसका पहला प्रश्न था, आपको बताना था असत्य विकल्प को चुने। आपको इनमें से बताना था कौन सा असत्य है। आपके पास है चार ऑप्शन, जिसमें था मकर विलक्कू वार्षिक त्यौहार क्या कर्नाटक राज्य में मनाया गया है, कानुमा त्यौहार क्या तेलंगाना राज्य में मनाया गया है, चेरी ब्लॉसम माओ फेस्टिवल मणिपुर राज्य में मनाया गया है, या आइस क्लाइंबिंग फेस्टिवल लेह राज्य में मनाया गया है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन गलत था वो था ए ऑप्शन। ठीक है दोस्तों, ए ऑप्शन यहाँ पर गलत था। मकर विलक्कू वार्षिक त्यौहार जो है कर्नाटक राज्य में नहीं बल्कि केरल राज्य में मनाया गया है। तो आपके यहाँ पर चार इंपॉर्टेंट फैक्ट क्लियर होते हैं कि मकर विलक्कू वार्षिक त्यौहार केरल राज्य में मनाया गया है, कानुमा त्यौहार बहुत ही इंपॉर्टेंट है और तेलंगाना राज्य में मनाया गया है, चेरी ब्लॉसम माओ फेस्टिवल मणिपुर राज्य में और आइस क्लाइंबिंग फेस्टिवल लेह में मनाया गया है। तो आपको यहाँ पर ये चारों इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर दो था और Current affair का क्वेश्चन था, गणतंत्र दिवस पर किस राज्य की झांकी को पहला पुरस्कार प्राप्त हुआ है। तो हाल ही में मैंने आपको बताया है कि गणतंत्र दिवस पर हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य की झांकी को पहला पुरस्कार प्राप्त हुआ है। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। तो ये थे लास्ट वीडियो के टेस्ट के दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको याद रखने हैं। अब हम चलते हैं आज के हमारे टेस्ट पर। आज का हमारे टेस्ट का पहला प्रश्न है, क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, आपको असत्य विकल्प को चुनना है। आपको बताना है क्या फाहियान चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था, इब्न बतूता गयासुद्दीन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था, या डाइमेकस बिंदुसार के शासनकाल में भारत आया, अथवा बर्नियर शाहजहां के शासनकाल में भारत आया था। इसके ऊपर मैंने वीडियो कल ही बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि कौन-कौन सा विदेशी यात्री भारत में किसके शासनकाल में आया था। तो अब आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा विकल्प असत्य है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर दो और Current affair का क्वेश्चन है कि हाल ही में प्रोजेक्ट लाइट हाउस किस राज्य में शुरू किया गया है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको बताना है कि हाल ही में प्रोजेक्ट लाइट हाउस किस राज्य में शुरू किया गया है। तो ये है आज के टेस्ट के दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। तो इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। साथ ही अगर आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। साथ ही वे सभी जो आज चैनल पर नए हैं उन्हें वीडियो अच्छा लगे, उपयोगी लगे तो चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे कि आने वाले वीडियो की तुरंत जानकारी आपको मिल सके। Thank you. अबे यार ये क्या हो गया। <clears throat>